नमस्कार दोस्तों, poultry india TV चैनल में आपका स्वागत है। और आज का टॉपिक है कि ECOLai से कैसे बचा जाए बिना खर्च के और आपके पोल्ट्री फार्म की कमाई को कैसे बढ़ाया जाए। एक रिक्वेस्ट है कि आप poultry india TV चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने नहीं किया है पहले तो, और सब्सक्राइब करने के साथ ये बेल, ये घंटी जो है इसको भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। आप किसी भी वीडियो को क्लिक करेंगे, हर वीडियो के अंत में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको उसी दिन का रेट मिल जाएगा और यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको पोल्ट्री से जुड़ी अन्य जानकारियाँ, टिप्स मिलती रहेंगी। मेरा आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहली बात जो आपने ध्यान में रखनी है वो है all in all out. All in all out का मतलब है कि एक ही बार में चूजा आए और एक ही बार में जो बर्ड तैयार हो जाए उसको आप मार्केट में निकाल दें। कई फार्मर क्या करते हैं कि एक फार्म पे दो शेड हैं, एक शेड में बड़ा मुर्गा है, एक शेड में छोटे chicks आ रहे हैं। ये गलती भूल के भी ना करें, ऑल इन ऑल आउट ही करना है। अगर ऐसा करेंगे तो ECOLai पे बहुत ज़्यादा आप कंट्रोल कर पाएंगे। दूसरी बात, दूसरी बात हमने कई फार्मर्स की कमी देखी है कि वो पुरानी खाद को बाहर डाल देते हैं और वहाँ की खाद को जब सूख जाती है तो उसी को उठा के ले आते हैं और नए chicks के लिए नीचे डाल देते हैं। इससे होता क्या है, जो पुराने बर्ड निकले हैं उनकी जितनी बीमारियां, जितने बैक्टीरिया वायरस उस खाद में मौजूद रहते हैं वो छोटे chicks को अफेक्ट करते हैं। इससे छोटे chicks में बीमारियां आने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि छोटे chicks की इम्यूनिटी बहुत कम होती है और उसको बहुत ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत होती है। तो ये गलती कभी ना करें कि पुरानी खाद को आप नए बच्चों में नीचे डालें। ये बात आप ध्यान रखें, जब बर्ड आपका चला जाता है फार्म से उसके बाद फार्म की सफाई बहुत अच्छे तरीके से करें। कुछ लोग फार्म की सफाई कर देते हैं लेकिन जालियों को साफ़ करना या उन पर spray करना ये ध्यान नहीं रखते। जो पर्दे यूज़ किए हैं उनको, उनको साफ़ करना, उन पर spray करना ध्यान नहीं रखते। जो फीडर और ड्रिंकर हैं उनकी सफाई का ध्यान नहीं रखते। सफाई करते भी हैं तो अच्छे तरीके से नहीं करते, उनको फॉर्मोलिन में या किसी अच्छे disinfectant से साफ़ नहीं करते। तो इस तरीके से फार्म के अंदर ECOLai रह जाती है और वो ECOLai नए chicks में भी ट्रांसफ़र हो जाती है। और जब वो ट्रांसफ़र होती है तो हमारे जो फार्म का प्रॉफिट है वो बहुत बहुत कम हो जाता है, क्योंकि जब बर्ड में ECOLai आती है तो उसकी बर्ड की एफसीआर अच्छी नहीं आती। बर्ड फीड खाता है लेकिन अच्छे रिजल्ट नहीं देता है, जिसका दोष हम हमेशा फीड मिलर्स को ही देते हैं। और एक और ख़ास बात आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप फार्म की सफाई करें तो टंकी, पानी की टंकी और पानी के जो पाइप हैं उनको साफ़ करना ना भूलें, उनको ज़रूर साफ़ करें। बहुत अच्छे अच्छे disinfectant आते हैं, उनसे आप पानी की टंकी को साफ़ करें। इससे आने वाले बर्ड को पानी जो मिले वो बहुत साफ़ सुथरा मिले, ECOLai से मुक्त पानी मिले। और एक बात आपको जो सबसे बड़ी ध्यान रखनी है कि कई बार क्या फार्मर्स को फीड पुराने बर्ड का बचा हुआ होता है, और वो कहते हैं कि अच्छा ये बर्ड बचा हुआ है, उसको तीन चार बोरों में भर देते हैं और कहते हैं कि जब बर्ड हमारा अगला chicks आएगा उसको हम मिला मिला के थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। ये बड़ी भयंकर भूल होती है। इससे बर्ड को, पुराने बर्ड में जो बीमारियां होती हैं वो नए बर्ड में तुरंत ट्रांसफ़र होती हैं। वो कहते हैं अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मारना, ये फार्मर गलती करते हैं। आप उस फीड को पहले धूप में सुखा लें। धूप में सुखाने के बाद बर्ड को ये फीड तभी दें जब बर्ड आखिरी स्टेज में, मुर्गी या जो ब्रॉयलर है आखिरी स्टेज में जिसको हम निकाल रहे हैं, मतलब उसको मंडी में भेजने की तैयारी कर रहे हैं, तभी यूज़ करें, उससे पहले इसको कभी मत यूज़ करें। दोस्तों एक दवाई है जिसके साल्ट का नाम मैं ले रहा हूं, दवाई का नाम नहीं ले रहा क्योंकि बहुत कंपनियों की दवाई आती है। उस दवाई का नाम है sodium dichloro isocyanurate. Sodium dichloro isocyanurate ये साल्ट है, ये कई कंपनियों की आती है दवाई। ये ये दवाई आप 250 लीटर से 500 लीटर पानी में अगर ये आप एक गोली डाल देंगे तो ये गोली इसमें घुल जाती है और पानी में मौजूद जितने बैक्टीरिया और वायरस उनको ख़त्म कर देती है। इससे जो ECOLai का प्रकोप है वो लगभग लगभग ना के बराबर हो जाता है या बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। ये पाँच चार रुपये की गोली है, कोई महंगी गोली नहीं है। ये पाँच चार रुपये की गोली अगर आप यूज़ करते हैं तो इससे बहुत आराम मिलेगा आपके फार्म पे ECOLai का। ECOLai नहीं, और भी हर बीमारी में आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। और ये ध्यान रखें, ये गोली आप तब भी यूज़ कर सकते हैं जब आप बर्तन धो रहे हैं पोल्ट्री फार्म के, आप जब ड्रिंकर धो रहे हैं, फीडर धो रहे हैं, आप जब पर्दे धो रहे हैं, लेकिन तब आप इस दवाई को, एक गोली को 250 लीटर या 500 लीटर में ना डालें, आप उस दवाई को 50 या 100 लीटर में डाल दें ताकि दवाई तेज हो जाए, पानी तेज हो जाए, पानी के अंदर जो दवाई है वो तेज हो जाए और बैक्टीरिया वायरस अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए, इसमें बचे ही कुछ ना। तो दोस्तों अगर आपको ये टिप्स अच्छी लगी हैं, इस वीडियो को शेयर जरूर करें, अपने कमेंट जरूर करें, लाइक जरूर जरूर करें वीडियो को। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले वक्त में हम आपको और भी वीडियो देते रहेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिए। धन्यवाद।